भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह और उनकी पत्नी ज्योति सिंह तलाक के हाई प्रोफाइल मामले में गुरुवार को दोनों सिविल कोर्ट के कुटुंब कोर्ट में सुरक्षा व्यवस्था के बीच पहुंचे। पवन सिंह ने अपनी पत्नी ज्योति सिंह से तलाक के लिए अर्जी दी है। कुटुंब न्यायालय के न्यायाधीश त्रिभुवन यादव के समक्ष दोनों ने अपनी अपनी बातें रखी। पवन सिंह ने कोर्ट में जज के सामने कहा कि वह अपनी पत्नी ज्योति के साथ नहीं रहना चाहते हैं। वहीं उनकी पत्नी ज्योति सिंह भी उनके साथ नहीं रहना चाहती है। दोनों के बीच संबंध अच्छे नहीं है, इसलिए अदालत तलाक पर फैसला सुनाए। पवन सिंह की दूसरी पत्नी ज्योति सिंह ने अपने पति पर कई गंभीर आरोप लगाए। जज के सामने लिखित में ज्योति सिंह ने कोर्ट में कहा कि पवन सिंह शादी के एक महीने के बाद से ही नशे में धूत होकर उसके साथ गाली गलौज व मारपीट करने के साथ हमेशा प्रताड़ित करते थे। आवेदन में ज्योति ने कहा है कि उनके पति पवन सिंह ने दो दो बार गर्भपात कराया है। शादी के दो महीने के बाद ही ज्योति अपने मायके बलिया रह रही हैं। कुटुंब न्यायालय से ज्योति ने अंतरिम भरण पोषण के लिए मांग की है। कुटुंब न्यायालय के न्यायाधीश त्रिभुवन यादव ने दोनों को कल अंतिम मौका दिया है। कोर्ट ने कहा कि दोनों आपस में तालमेल के साथ विचार विमर्श कर ले। इधर ज्योति सिंह के आरोपों की माने तो कोर्ट में उनकी बातें ज्यादा नहीं सुनी गई। कोर्ट में पवन सिंह के बातों को ही जज ने तवज्जो दी। उन्हें इंसाफ नहीं मिलता दिख रहा है। ज्योति की माने तो कोर्ट रूम से पवन सिंह के निकलने से 15 मिनट पहले ही उन्हें बाहर कर दिया गया। ज्योति चाहती हैं कि प्रत्येक महीने भरण पोषण के लिए कोर्ट के आदेश से उन्हें साढ़े तीन लाख रुपए मिले। साथ ही ज्योति चाहती हैं कि वो पूरी जिंदगी पवन के नाम की सिंदूर लगाए। कोर्ट में पेशी के लिए पहुंचे ज्योति सिंह सिंदूर लगाई थी। सिंदूर साफ साफ संकेत है कि ज्योति सिंह पवन सिंह के साथ रहना चाहती है। ज्योति के वकील भी कह चुके हैं कि ज्योति सिंह पवन सिंह के साथ रहना चाहती है। कोर्ट में एक तरफा पवन सिंह की बातें सुनी गई। ज्योति के वकील की माने तो उन्हें भी अंदर नहीं जाने दिया गया। आपको बता दें कि भोजपुरी सिने अभिनेता व गायक पवन सिंह ने अपनी दूसरी पत्नी ज्योति सिंह से तलाक की अर्जी 9 अक्टूबर 2021 को ही फाइल की थी। इस मामले में पहली सुनवाई 28 अप्रैल को हुई थी, लेकिन पवन सिंह कोर्ट में नहीं आए थे, जिसके बाद कोर्ट ने 26 मई की तारीख निर्धारित किया और पवन सिंह को कोर्ट में हाजिर होने का निर्देश दिया। पवन सिंह और ज्योति दोनों गुरुवार को कोर्ट में हाजिर हुए और अपनी बातें रखी।
आपको बता दें कि बलिया के ज्योति के साथ पवन ने वर्ष 2018 में शादी की थी। इससे पूर्व पवन ने अपने बड़े भाई रानू सिंह की साली नीलम सिंह से वर्ष 2014 में शादी की थी। नीलम ने वर्ष 2015 में खुदकुशी कर ली थी, जिसके बाद भी पवन पर कई गंभीर आरोप लगे थे। पवन सिंह पहली बार किसी विवादों से नहीं घिरे हैं। पवन सिंह से रिश्ते को लेकर अक्षरा सिंह भी चर्चा में रह चुकी है। अक्षरा ने भी पवन पर कई गंभीर आरोप लगाए थे, लेकिन इन सबके बीच अब पवन और उनकी दूसरी पत्नी ज्योति सिंह के बीच तलाक की बात कोर्ट तक पहुंची है। अब इस मामले में कोर्ट ने 21 तारीख की डेट दिया है। 21 जून को कोर्ट इस मामले में फिर से सुनवाई करेगी। Bureau report, today Bihar news.